जो करते आए हो वही करते रहोगे तो आपको जो मिल रहा है वही मिलेगा। अगर आपको परिणाम बदलना है तो आपको अपनी एक्टिविटीज बदलनी पड़ेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं आज बात करने वाला हूं blue ocean के बारे में। जी हां, blue ocean strategy के बारे में आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप blue ocean strategy का इस्तेमाल अपने वहां पर कर सकते हो। सबसे पहले समझ लेते हैं blue ocean और red ocean क्या है। red ocean का मतलब होता है कि जहां पे बहुत कंपटीशन है, प्राइस वॉर है, वही चीज की जा रही है जो सालों से अभी तक लोग करते आ रहे हैं और वहां पर कुछ भी नया इनोवेशन या नया वैल्यू क्रिएशन नहीं हो रहा है। सामने blue ocean के अंदर आप कंपटीशन को इरेलीवेंट कर देते हैं, कंपटीशन खत्म कर देते हैं, आप अनटैप मार्केट को कवर करते हैं, आप एक नया मार्केट बनाते हैं, इनोवेशन करते हैं और आप एक वैल्यू क्रिएट करके कस्टमर को देते हैं, जिससे उसकी जिंदगी में भी ग्रोथ आता है और आपके बिजनेस के अंदर भी ग्रोथ आता है। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको बिजनेस में ग्रो करना हो तो blue ocean strategy का इस्तेमाल करें। और किस तरीके से आप blue ocean strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। blue ocean strategy डेवलप करने के लिए चार चीजें आपको करने की जरूरत है, जिसको कहते हैं EDIC। ई का मतलब होता है एलिमिनेट, डी का मतलब होता है डिक्रीज, आई का मतलब होता है इंक्रीज और सी का मतलब होता है क्रिएट। ये EDIC इस्तेमाल करके आप अपने बिजनेस के अंदर blue ocean strategy इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं EDIC को कैसे इस्तेमाल किया जाए। blue ocean strategy को समझने के लिए चलिए एक एक्टिविटी करते हैं। आप फिलहाल जहां पर भी बैठे हैं, आप एक बार चारों तरफ अपनी नजर घुमाइए। मैं आपसे कह रहा हूं, आप एक बार चारों तरफ अपनी नजर घुमाइए और देखिए कितनी सारी चीजें आपको लाल कलर की दिख रही हैं। एक बार कीजिए, कितनी सारी चीजें आपकी लाल कलर की दिख रही हैं। वो हो सकता है मेरी टाई हो, मेरा कफलिंग हो या कुछ भी हो सकता है। एक बार आप पूरा चारों तरफ नजर घुमा के देख लीजिए। देख लिया? अब आप अपनी आंखें बंद कीजिए। मैं आपसे कह रहा हूं, आपकी आंखें बंद कीजिए। नहीं नहीं नहीं, चीटिंग नहीं, आंखें बंद करनी पड़ेगी। हाँ, बंद कीजिए। अब आंखें बंद करने के बाद आप सोचिए या आप एक बार फिर से रिकॉल कीजिए कि जब आप नजर घुमा रहे थे चारों तरफ तो कितनी चीजें आपको ब्लू दिखी, कितनी चीजें आपको ब्लू दिखी। याद है? नहीं याद है। यस, यही एक्टिविटी है blue ocean strategy. कई बार हम ये सोचते हैं कि blue ocean strategy का मतलब होता है कि सारी चीजें बदल देना। बिल्कुल नहीं। blue ocean strategy का मतलब होता है कि जो आपका चल रहा है उसी के अंदर कुछ ऐसा नया देखा जाए जिसके ऊपर अभी तक किसी की नजर नहीं पहुंची। तो आपको अपने करंट बिजनेस को डिस्ट्रॉय नहीं करना है अपने blue ocean strategy के अंदर।
आपका जो बिजनेस चल रहा है उसी के अंदर कुछ नया ढूंढना है। जिस तरीके से आपने लाल देखा और आपको ब्लू नहीं मिला, तो आपको लाल देखते हुए आपको वो ब्लू ढूंढना पड़ेगा। मतलब आपके बिजनेस में जो चल रहा है उसी के अंदर वो प्रॉब्लम ढूंढनी पड़ेगी जिसका इस्तेमाल करके आप कंपटीशन को बीट कर सकते हो या फिर कंपटीशन को इररिलेवेंट कर सकते हो, कंपटीशन खत्म कर सकते हो। तो आपको करंट बिजनेस के अंदर ही blue ocean ढूंढना पड़ेगा। तो कैसे ढूंढ सकते हैं, चलिए जानते हैं। यहां पर मैं आपको दो कंपनी के बारे में एग्जांपल बताऊंगा जिन्होंने अपने बिजनेस के अंदर blue ocean strategy का इस्तेमाल करके पूरी दुनिया के अंदर अपने बिजनेस को एक नया आयाम दिया है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप भी इनकी तरह पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा बिजनेस खड़ा करें तो आप भी इस तरह का strategy इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला एग्जाम्पल है सिटीजन एम होटल, जिसने पूरी दुनिया के अंदर होटल की पूरी की पूरी परिभाषा को बदल दिया। पहले के समय में होटल में क्या होता था कि जब भी हम होटल के अंदर रुकने या ठहरने जाते थे तब वहां पर बहुत सारा ऐसा प्रोसीजर होता था जहां पर लंबी लंबी लाइन लगी होती थी होटल के अंदर चेक इन करने के लिए। उसके बाद में अलग-अलग तरह के रूम होते थे, अलग-अलग प्राइस का रूम होता था, अलग-अलग फैसिलिटी वाला रूम होता था। फिर एक बंदा सामान पिकअप करने वाला अलग है, सामान आपका घर में पहुंचाने वाला अलग है। ये सारी प्रॉब्लम होटल के अंदर चल रही थी और उन्होंने इस प्रॉब्लम को गहराई से समझा कि कस्टमर को कहां-कहां तकलीफ आ रही है और कस्टमर को कौन-कौन सी चीज़ें पसंद नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ उनको पसंद नहीं थी लंबी वेटिंग चेकिंग के लिए। चेक इन के लिए लंबी जो वेटिंग होती है वो ग्राहक को पसंद नहीं था। दूसरा कि जब भी मुझे कोई बंदा मिलने के लिए आया तो हर बार अलग बंदा मिलने के लिए आता था, ये पसंद नहीं है क्योंकि पिछले बंदे को मैंने क्या कहा वो नए बंदे को बिल्कुल याद नहीं है या बिल्कुल पता ही नहीं है। मतलब मुझे हर बंदे को अपनी पूरी चीज़ फिर से समझानी पड़ती थी, ये उसको पसंद नहीं था। तीसरा, जब भी वो होटल में चेकिंग करते थे तब उनको एक या दो सॉकेट ही मिलता था जहां पे वो अपना लैपटॉप या मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हैं या चार्ज कर सकते हैं, ये उनकी प्रॉब्लम थी। कई बार उनका बेड का जो साइज था वो छोटा होता था जिसके कारण उनको पूरा कंफर्टेबल फील नहीं होता था और ये सारी प्रॉब्लम होटल इंडस्ट्री में चल रही थी। सिटीजन एम ने ये सारी चीज़ों को देखा और समझा कि ग्राहक को यहाँ यहाँ तकलीफ आ रही है। तो सिटीजन एम होटल ने क्या डिसीजन लिया, किस तरीके से EDIC का इस्तेमाल किया जिससे उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर होटल की एक नई परिभाषा दी। तो चलिए जानते हैं कि किस तरीके से EDIC का उपयोग करके सिटीजन एम होटल ने अपने आप को लोगों से अलग किया और कंपटीशन को खत्म किया। सिटीजन एम होटल ने किस तरीके से EDIC का उपयोग किया आप देखिए। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि यहां पर सबसे पहला सिटीजन एम होटल ने एलिमिनेट कर दिया फ्रंट डेस्क को। फ्रंट डेस्क को मतलब कि जहां पर लंबी लंबी लाइन लगती थी उसको खत्म कर दिया और फुल सर्विस जो रेस्टोरेंट था या जो रूम सर्विस की लॉबी थी वो सारी चीजों को खत्म कर दिया। जहां पर भी कस्टमर को तकलीफ होती थी वो सारी चीजों को सिटीजन एम होटल ने खत्म कर दिया। उसके बाद में क्या-क्या चीजें डिक्रीज की, जहां पर सबसे पहला है कि गेस्ट रूम का जो टाइप था वो उसको कम कर दिया, रूम का साइज जो था वो अलग-अलग करने की बजाय उसको सेम कर दिया, प्राइस जो था उसको रिड्यूस किया, उसको डिक्रीज किया और बिल्डिंग के कॉस्ट को भी घटाया। इस तरीके से एलिमिनेट किया बहुत सारी चीजें जो जरूरत नहीं थी, जिसके कारण कस्टमर को तकलीफ होती थी, और उसके बाद में बहुत सारी चीजों को कम कर दिया जिसकी अननेसेसरी यूज होता था या फिर जिसकी जरूरत बहुत ज्यादा नहीं होती थी, उसको कम किया। उसके बाद में उन्होंने इंक्रीज क्या किया, तो उन्होंने इंक्रीज किया स्लीपिंग का एनवायरनमेंट, उन्होंने बदल दिया, बढ़िया माहौल दे दिया, बेड बड़ा दे दिया, वहां पर बहुत अच्छे तरीके से कूलिंग हो ये दे दिया, शावर पावर उन्होंने प्राइम लोकेशन के अंदर दे दिया, उन्होंने फ्री मूवी ऑन डिमांड देना शुरू किया और उसके बाद में फ़ोन कॉल्स जितना आप कर सकते हो वो करना उन्होंने शुरू किया। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने इंक्रीज की जिससे कस्टमर को और भी बेहतर सर्विस मिलने लगी। उसके बाद में उन्होंने जो नया बनाया, जो कंस्ट्रक्ट किया, जो क्रिएट किया, वो था सबसे पहला कि उन्होंने एक मिनट के अंदर चेक इन करने की फैसिलिटी उपलब्ध कराई, सबसे पहली चीज। दूसरा कि उन्होंने एक ही बंदा उनको पूरा सर्विस, उनके गेस्ट को एक ही बंदा पूरा शुरू से लेके अंत तक एक ही बंदा सर्विस देगा, ये उन्होंने शुरू किया। ये सारी चीज़ें करके कस्टमर का एक्सपीरियंस बढ़ा, कस्टमर को मज़ा आने लगा और बार-बार उनके वहाँ पर कस्टमर रिपीट आने लगा। एक समय पे ऐसा आ गया कि सिटीजन एम होटल की 90% जो ऑक्यूपेंसी थी वो पुराने ग्राहकों की, मतलब कि रिपीट ग्राहकों की थी, क्योंकि उन्होंने blue ocean strategy का इस्तेमाल किया था। तो इस तरीके से आप भी अपने बिजनेस के अंदर EDIC का इस्तेमाल करके कुछ चीज़ें आप एलिमिनेट कीजिए, कुछ चीज़ें डिक्रीज कीजिए, कुछ चीज़ें इंक्रीज कीजिए और कुछ चीज़ें क्रिएट करके आप अपने बिजनेस के अंदर भी blue ocean strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने बिजनेस को एक नया मुकाम, एक नया ग्रोथ दे सकते हैं। तो इस तरीके से सिटीजन होटल ने किया तो आप भी कर सकते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है सर्क द सोले, एक ऐसी सर्कस कंपनी जिसने अपने बिजनेस के अंदर उस समय blue ocean strategy का इस्तेमाल किया जब सर्कस इंडस्ट्री खत्म हो रही थी, सर्कस में कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा था, लेकिन इन्होंने blue ocean strategy का इस्तेमाल करके इतना पैसा कमाया कि जितना दूसरी कंपनियों ने 100 साल में नहीं कमाया उतना सर्क द सोले ने एक साल के अंदर कमाया। तो पहले सर्कस में क्या तकलीफ थी? पहले सर्कस में तकलीफ थी कि पुराना पैटर्न चलता था, एनिमल का इस्तेमाल होता था, वहां पर बोरिंग कंटेंट होता था, वहां पर सिर्फ बच्चों के लिए होता था और वहां पर स्क्रिप्टेड सारी चीजें होती थी पहले। ये पुराना पैटर्न था जिसके कारण लोगों को सर्कस में जाने की जो इच्छा थी वो कम हो रही थी। तो उन्होंने इस चीज को समझा और उन्होंने अपने इंडस्ट्री के अंदर नया कुछ चेंजेस करना शुरू किया। सर्क द सोले ने EDIC का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले कौन-कौन सी चीजें एलिमिनेट की? सबसे पहले उन्होंने एनिमल निकाल दिए। जो पहले सर्कस के अंदर एनिमलों का इस्तेमाल होता था उसको निकाल दिया, जिससे उनका खर्च कम हो गया। उन्होंने ओल्ड जो पैटर्न था, जो पुराना तरीका था सर्कस दिखाने का, वो सारी चीजों को उन्होंने खत्म कर दिया। उन्होंने डिक्रीज क्या क्या किया, तो उन्होंने सबसे पहले जो डिक्रीज किया वो बोरिंग टाइप का जो थिएटर बनाते थे वो सब चीजें उन्होंने डिक्रीज की, उन्होंने कम किया। और जो स्क्रिप्टेड कंटेंट होता था जिससे कस्टमर को पहले से ही पता हो जाता था कि ये होगा ऐसा होगा, वो चीजें उन्होंने कम कर दी। तो उन्होंने इंक्रीज क्या किया, इंक्रीज में सबसे पहला उन्होंने नया पैटर्न सर्कस का बनाया, जहां पर उन्होंने थोड़े चीजें और भी डाली, थोड़ा थ्रिल डाला, थोड़ा डर डाला, थोड़ा सा माहौल डाला कि लोग क्यूरियोसिटी के साथ में जाए कि यार क्या होगा। ये सारी चीजें उन्होंने इंक्रीज करना शुरू किया। और जब ये सारी चीजें उन्होंने इंक्रीज कर ली, उन्होंने क्या क्रिएट किया, तो क्रिएट करने में सबसे पहले उन्होंने थोड़ा सा सर्कस से लिया और थोड़ा सा थिएटर से लिया और दोनों मिला के थिएटर और सर्कस का कॉम्बिनेशन करके एक नई जगह बना दी। और वहां पर थोड़ा सा अपना पैटर्न चेंज किया, थोड़ा सा उन्होंने पूरा माहौल बदला। और पहले सर्कस के अंदर सिर्फ बच्चों को ले जाने के लिए पेरेंट्स जाते थे, लेकिन उन्होंने एक ऐसा बना दिया कि जहां पे पेरेंट्स भी खुद के एंटरटेनमेंट के लिए आने लगे बच्चों के साथ में। तो इस तरीके से EDIC का इस्तेमाल करके सर्क द सोले ने अपने बिजनेस को पूरा चेंज किया और ये करके उन्होंने एक नया मुकाम कामयाबी की लिख दी। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी blue ocean strategy का इस्तेमाल करें तो EDIC का इस्तेमाल करके आप भी अपने बिजनेस के अंदर blue ocean strategy ला सकते हैं और आप भी अपने बिजनेस के अंदर एक ग्रोथ की नई कहानी लिख सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने बिजनेस में blue ocean strategy का इस्तेमाल करें तो तीन पॉइंट मैं आपको बताता हूं जिससे आप भी अपने बिजनेस में blue ocean strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला है identify the pain point of customer. Customer की कौन सी ऐसी सबसे तकलीफ वाली चीज है जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। आपको वो ढूंढना पड़ेगा कि कौन सी चीज है जो मेरे ग्राहक को सबसे ज्यादा परेशान कर रही है और वो चाहता है कि मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो और उसके लिए मैं तैयार हूं। दूसरा कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बनाओ जो मार्केट में एग्जिस्टिंग अवेलेबल ना हो। अगर आपने अपने कस्टमर की वो बर्निंग प्रॉब्लम को समझ लिया और उसके हिसाब से अपनी प्रोडक्ट को डेवलप किया तो आपका बिजनेस बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाएगा। और तीसरा है कि उस प्रोडक्ट से आपके कस्टमर की लाइफ में कुछ वैल्यू क्रिएट हो। आपके प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के बाद कस्टमर को ऐसा लगे कि मैंने जो पैसा खर्चा किया है वो मैंने बहुत ही अच्छी जगह किया है, मतलब कि उसको वैल्यू फॉर मनी लगना चाहिए, या फिर उसको ऐसा लगना चाहिए कि उसको पैसे से ज़्यादा सर्विस या प्रोडक्ट मिली है। अगर ये तीन चीज़ें आप कर सकते हैं तो आप अपने बिजनेस के अंदर blue ocean strategy को यूज कर सकते हैं और आप भी अपने बिजनेस को एक नए मुकाम पर लेकर जा सकते हैं। बस आपको हमेशा एक चीज ध्यान रखना है कि आप कभी भी कंपटीशन में मत जाओ, आप कुछ ऐसा करो कि कंपटीशन ही खत्म हो जाए, आपका कोई कंपटीशन ना हो। इस तरीके से आपको blue ocean strategy का इस्तेमाल करना है। अगर आपको लगता है कि आप भी अपने यहाँ पर blue ocean strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप जरूर कमेंट करके बताइए कि आपके बिजनेस के अंदर कौन सी वो EDIC फैक्टर है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने बिजनेस के अंदर भी blue ocean strategy इस्तेमाल करने वाले हैं। इस वीडियो को लाइक, कमेंट करके शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी बिजनेसमैन की तकदीर बदल जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा उत्साह बढ़ाइए, जिससे हम आने वाले समय में ऐसे और भी बिजनेस के ऊपर वीडियोस दें जिससे आपके बिजनेस में आपको ग्रो करने में आपकी हेल्प हो। तब तक के लिए thank you so much, wish all the best, धन्यवाद।